हर ओर होगा जश्न कामयाबी का शोर, क्योंकि टेस्टबुक लेकर आया है up to 90% off once more. जी हाँ, इस 20, 21 और 22 अप्रैल को टेस्टबुक लेकर आया है सभी SuperCoaching जैसे SSC, banking, teaching, engineering, UPSC and state PSC पर अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो जनाब देर किस बात की, नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस ऑफर का लाभ उठाइए और हम जल्द आएंगे आपको देने सिलेक्शन की मुबारकबाद।
Hello everyone, welcome to Testbook SuperCoaching for Bank Exams and LIC के इस स्मॉल सेशन सीरीज में आप सबका स्वागत है। तो आज भी कुछ कॉन्सेप्ट्स के ऊपर हम लोग बात करेंगे। The more focus will be on the liability. Liability का जो इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर आज के सेशन में हमारी बात होगी, because exam में क्वेश्चंस आपको उस एंगल में पूछ सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के सेशन को, स्टार्ट करते हैं आज के इस हमारे लेक्चर को। Once again guys, this is a Telegram channel जहां से आप हमें फॉलो कर सकते हो, जहां से आपको आने वाले सारे सेशंस की जानकारी अवेलेबल हो जाएगी, प्लस नोट्स भी यहां पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे। दोस्तों इसके अलावा फिलहाल जश्न कामयाबी हमारा सेल चल रहा है, जहां पे ईयरली टेस्टबुक पास केवल आपको टू फिफ्टी वन रुपीज के अंदर अवेलेबल हो जाएगा। और यहां पे एनरोल करने के लिए आपको एक कोड यूज करना है and the code is Pushpak pass, P U S H P A K P A double S. So कोई स्पेस नहीं है, डायरेक्टली आप इसे यूज कर लीजिए। So this code you can use. चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को, स्टार्ट करते हैं लेक्चर को ज्यादा डिले ना करते हुए। तो आज हमारा फोकस है insurance liability principles. So liability जो कंसेप्ट है इंश्योरेंस के अंदर, उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। ना लायबिलिटीज कंसेप्ट पे बात करते वक्त एक चीज पता होना बहुत जरूरी है और उस चीज के ऊपर मैं पहले भी आपके साथ बात करता हूं। ध्यान दीजिएगा क्या, क्या कंसेप्ट है जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना है। <coughs> The concept is that there is a concept called tort. एक टॉर्ट नाम का कॉन्सेप्ट होता है, T O R T. अब टॉर्ट का मतलब क्या है, क्योंकि लायबिलिटी ये टॉर्ट के एंगल में intentional tort, unintentional tort, so all these things we need to talk about. देखिए सपोज, uh, इंडिया का लॉ है और अगर आप लॉ ब्रेक करते हो तो it will be called as crime, उसे क्राइम कहा जाएगा। अब जैसे हम इंश्योरेंस निकालते हैं, अब जब हम इंश्योरेंस निकालेंगे तो हम ऐसी कुछ चीजों के इंश्योरेंस निकालते हैं जो शायद, अ, होने की वजह से लॉ तो ब्रेक नहीं हो रहा है, बट शायद एक्सीडेंटली, अनइंटेंशनली कुछ गलतियां हो रही जिसके वजह से दूसरे का नुकसान हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल मोबाइल, मोबाइल की बात करेंगे, मोबाइल का भी इंश्योरेंस आता है। सपोज एक्सीडेंटली किसी के वजह से मेरा मोबाइल गिर गया, फूट गया, तो वो क्राइम नहीं है, this is not called as a crime. या फिर इंटेंशनली भी उसने मेरा मोबाइल फोड़ा, फिर भी इसको क्राइम नहीं कहेंगे, because law में मोबाइल ब्रेक करने के लिए कोई क्राइम नहीं माना जाएगा। उसके लिए भले ही जज या फिर कोई अथॉरिटी आपको बोलेगी भाई ऐसा मत कीजिएगा, थोड़ा सा सुना देंगे, पर आपको जेल वेल नहीं डालेंगे, कोई आपके ऊपर क्रिमिनल एक्शन नहीं लगाई जाएगी। पर फिर भी मेरा नुकसान तो हो रहा है, मेरे पर्सनल राइट्स तो हैम्पर हो रहे हैं, मेरा मोबाइल खराब हो रहा है, मेरा मोबाइल टूट रहा है, तो ऐसे सिचुएशन को हम लोग टॉर्ट कहते हैं। तो अगर आपने सपोज लॉ ब्रेक किया, will be called as crime. But अगर आप किसी और पर्सन के राइट्स ब्रेक करते हो बट उससे लॉ ब्रेक नहीं हुआ, राइट्स ब्रेक हुए, तो उसे हम लोग नॉर्मली टॉर्ट कहते हैं, will be called as a tort. So जो लोग a person committing a tort, a person committing such kind of mistakes और such kind of things will be called as a tortfeasor. Tortfeasor उसे कहा जाता है। सो ये टॉर्ट नाम का वर्ड भी याद रखिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए। अब देखिएगा, It is important to note that liability insurance applies only to the financial consequences of the tort. तो liability insurance ये जो concept है, liability के जो principles है insurance वाले, it is only applicable for the financial consequences. Obviously जब इंश्योरेंस हम निकालते हैं तो फाइनेंशियल कॉन्सिक्वेंसेस के ऊपर ही हम वर्क करेंगे। We are not going to work on the emotional consequences, we are not going to go work on any other consequences only. जैसे मैंने कहा कि मेरा मोबाइल ब्रेक हो गया, मेरे गाड़ी का अगर एक्सीडेंट हो गया के, सो वहां पे जो फाइनेंशियल लॉसेस होंगे उसी को फुलफिल करने के लिए यहां पे बात की जाएगी। If the insured is angry at his neighbor and intentionally burns down his house, the insured had committed the crime. उसके लिए क्राइम होगा कि क्राइम होने के बाद फिर बाकी सारी चीजें होगी, तो उसमें लायबिलिटी इंश्योरेंस की बात नहीं करेंगे। क्राइम होगा, क्रिमिनल केस फाइल होगी, उसके थ्रू जो भी कॉम्पेंसेशन आना है, उसके थ्रू जो भी चीज होनी है वो होगी के, तो इसे लायबिलिटी नहीं कह सकते। देखिए, ये कोई नहीं कह रहा है कि क्राइम होने के बाद आपको इंश्योरेंस की फैसिलिटी नहीं मिलेगी, वो मिलेगी। हम बात कर रहे हैं कि लायबिलिटी ये जो कंसेप्ट है इंश्योरेंस के अंदर, या लायबिलिटी इंश्योरेंस जो कंसेप्ट है, ये क्राइम के अंदर नहीं चलेगा, because वो कोर्ट के पास जाएगा, वहां पे लॉ वर्क करेगा। अगर जैसे फॉर एग्जाम्पल एक और चीज, so <clears throat> if the insured is having a backyard barbecue and accidentally start a fire that burns down the, suppose गलती से नेबर के घर को आग लग गई due to some things in your, suppose आपके घर में शॉर्ट सर्किट हो गया जिसका प्रॉब्लम बाकियों को हुआ, या सपोज आप अपने uh, आंगन में कुछ कर रहे थे जिसकी वजह से बाजू वाले के घर को आग लग गई, तो ये एक्सीडेंटल हुआ, आपने जानबूझ के नहीं लगाई। तो जब एक्सीडेंटल होगा और वो प्रूव हो गया कि it was accidental and accident, so ऐसे टाइम पे लायबिलिटी इंश्योरेंस ये कॉन्सेप्ट वर्क करेगा। तो ये पॉइंट समझेगा। जैसे अगेन मैं रिपीट करता हूं, अगर सपोज किसी ने <clears throat> जानबूझ के जानबूझ के पब्लिक प्लेसेस पे या सपोज जानबूझ के किसी ने गाड़ी चढ़ा दी और किसी को मार दिया, इंडिया में बड़े फेमस फेमस लोग ऐसा काम करते हैं कि गाड़ी चढ़ा देते हैं और लोगों को मार देते हैं जानबूझ के, क्राइम है ना, ये क्राइम है के। But suppose due to some natural reason और सम रीजन एक्सीडेंटली वो हो गया, तो केस फाइल करने से पहले लायबिलिटी इंश्योरेंस वाला कॉन्सेप्ट वर्क करेगा। अगर केस फाइल हो गई और केस में पता चला कि नहीं इट वाज अ क्राइम, वो डेलिबरेटेड क्राइम था, तो फिर ऑब्वियसली लॉ जो डिसाइड करेगा वो होगा। तो दोनों केसेस में, दोनों केसेस में इंश्योरेंस वर्क करता है, पर लायबिलिटी इंश्योरेंस प्रिंसिपल कब वर्क करेगा? जब चीजें टॉर्ट के एंगल में होती है, ना कि लॉ के एंगल में। बस यही मुझे बताने की कोशिश करनी है। बहुत बार उसके अंदर ना थीम, थीन लाइन होती है, जैसे मैंने अभी गाड़ी का एग्जाम्पल आपको दिया, तो वहां पे थीन लाइन है, नो डाउट अबाउट दैट, क्योंकि लॉ दोनों में ब्रेक हुआ है, के एक में इंटेंशनली एक में अनइंटेंशनली। ओके, तो हमें लायबिलिटी इंश्योरेंस के प्रिंसिपल को इंप्लीमेंट करने के लिए टॉर्ट इस कॉन्सेप्ट को फाइंड आउट करना यहाँ पे जरूरी होता है। तो यहाँ पे थोड़ा ग्रे एरिया रह जाएगा जिसके लिए इंश्योरेंस कंपनियां वर्क करती है, बस ये ध्यान दीजिएगा। Accident, an unplanned event, unexpected or undesigned, which occurs suddenly at a definite place, इसे एक्सीडेंट कहेंगे, एवरीवन नोज अबाउट दैट। तो उसकी डेफिनेशन लिखी हुई बिकॉज लॉ में डेफिनेशन से लिखना जरूरी कंसेप्ट होता है। चलो आगे देखते हैं कि now will talk about the occurrence. Occurrence की बात करेंगे तो in an event results in insured loss. Occurrence का मतलब है कि जहां पे इंश्योर्ड का लॉस होता है, that, that situation is called occurrence. So occurrence can happen due to accident और due to non accident situation. In some lines, the insurance such as liability are distinguished from the accident in that loss does not have to be sudden and for sure. So occurrence कभी-कभी sudden होगा या sometimes it cannot be sudden, ये क्योंकि intentional tort अगर होता है तो वो sudden नहीं होगा, उसके पीछे background भी हो सकता है। So उसे occurrence, basically ये occurrence का definition है। अब देखिए unintentional tort की बात करते हैं। The majority of personal liability cases involves unintentional tort. तो मेजोरिटी यही होता है, पर इंटेंशनल टॉर्ट, टॉर्ट नाम का भी कंसेप्ट है जिसके ऊपर लास्ट में हम बात करेंगे। Negligence is the most important reason behind the unintentional tort. Negligence की वजह से ये प्रॉब्लम होती है, जैसे duty to act, <clears throat> the duty to act in a reasonably prudent manner toward another. So, uh, breach of the duty to act. So जो आपका काम था अगर आप वो नहीं त-, सही तरीके से फोकस से करते हो तो वो नेग्लिजेंस में कैलकुलेट किया जाएगा। अकरेंस ऑफ इंजुरी और डैमेज अगर इस नेग्लिजेंस या अनइंटेंशनल टॉर्ट में होता है तो उसके हिसाब से आपको पैसे दिए जाएंगे या आपको फाइनेंशियल लॉसेस में हेल्प मिलेगी। Damages is an important term to understand any discussion of the liability कि डैमेजेस क्या हुआ है। कॉम्पेंसेटरी डैमेजेस का मतलब है कि जो भी नुकसान हुआ आपको थोड़ा बहुत पैसा दे दिया, स्पेसिफिक अमाउंट दे दिया, हो गया। प्यूनिटिव डैमेज का मतलब है कि आपको शायद क्योंकि आप पे करने के लिए मना कर रहे थे तो फिर कोर्ट के थ्रू आपसे पैसा लिया गया, प्यूनिटिव डैमेजेस की लॉ के थ्रू आपसे पैसा लिया गया, फाइन के तौर पे, पनिशमेंट के तौर पे। अब आप कहोगे सर आपने तो कहा था कि लॉ और टॉर्ट में फर्क होता है, <clears throat> बट सपोज डैमेज होता है कि it's not the क्या कहेंगे हम कि ये लॉ के अगेंस्ट नहीं गया, जो भी एक्ट हुई, जो भी डैमेज हुआ वो उसमें लॉ ब्रीच नहीं हुआ, बट स्टिल पर्सनल प्रॉब्लम तो हुई है, पर्सनल इशू तो हुआ है, और पर्सनल इशू को लेके आप कोर्ट में जा सकते हो, रिट्स पिटीशन के अंदर आप कोर्ट में जा सकते हो, कोर्ट के पास अपनी केस को प्रेजेंट कर सकते हो, और ऐसे सिचुएशन में कोर्ट सामने वाले को फाइन, पनिशमेंट या कोई भी चीज है जो पे करने के लिए बोल सकता है। सो कॉम्पेंसेटरी डैमेज भी है और प्यूनिटिव डैमेजेस भी है जिसके अंदर आपको पैसे मिल सकते हैं या जो आपको हेल्प मिलेगी। Negligence, <clears throat> now comparative negligence, comparative negligence का मतलब क्या है? अगर दोनों पार्टीज ने कोई ना कोई नेग्लिजेंस दिखाया, सपोज फॉर एग्जांपल मैं मोबाइल सही से नहीं पकड़ा था कि या फिर मैं मोबाइल को मोबाइल के साथ खेल रहा था और किसी का धक्का लग गया तो वो मोबाइल गिर गया, उसका भी नेग्लिजेंस है, मेरा भी नेग्लिजेंस है। सो कंपैरेटिव नेग्लिजेंस, ये भी कॉन्सेप्ट यहां पे आएगा। कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस क्या होता है? Injured party fails to exercise a proper care in some way to contribute to his और हर इंजुरीज के। So again contributory negligence means पहले तो हो गया, पहले तो इंसिडेंस हो गया, उसके बाद आपने भी उसमें डिले किया या आपने भी उसकी प्रॉपरली केयर नहीं ली, तो वो प्रॉब्लम और बढ़ गया, वो प्रॉब्लम और इंक्रीज हो गया। सो कंपैरेटिव नेग्लिजेंस, जहां पे दोनों पार्टीज का नेग्लिजेंस कंपेयर किया जाएगा कि हु इज मोर नेग्लिजेंट उसके हिसाब से। देन कॉन्ट्रीब्यूटरी का मतलब है कि पहली पार्टी ने तो गलती कर ही दी थी, उसके बाद you are you are injured और you suffered some problem, still you didn't took care of that और you didn't take care of that, और उसके वजह से फिर प्रॉब्लम आपकी बढ़ गई, तो ये कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस के अंदर जाएगा। Liability, legal liability, absolute liability, strict liability and the vicarious liability. अब ध्यान दीजिए, लायबिलिटी, लीगल लायबिलिटी का मतलब है <clears throat> under the law. So law के अंदर अगर है तो उसको लीगल लायबिलिटी, लॉ का मतलब यहाँ पे एग्रीमेंट, जो आपने एग्रीमेंट साइन किया, जब मैं इंश्योरेंस साइन करता हूँ या इंश्योरेंस का कॉन्ट्रैक्ट साइन करता हूँ, उसके अंदर अगर आपने साइन क्या किया ऐसे ऐसे सिचुएशन में मुझे हेल्प मिलनी चाहिए, तो वो लीगल लायबिलिटी में आएगा। एब्सोल्यूट लायबिलिटी का मतलब क्या है, जैसे for example use of explosives, कुछ ऐसा वेपन, मास वेपन लोग यूज करते हैं, so such kind of is called absolute liability. यहां पे फिर लीगली लिखने की भी जरूरत नहीं, it's complete kind of liability कहा जाएगा। स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का मतलब है द प्रोडक्ट कवरेजेस के the liability that manufacture and merchandise. For example मेरे पास कोई डिफॉल्ट प्रोडक्ट आ गया, डिफॉल्ट कोई सपोज मेरी गाड़ी ही डिफॉल्ट थी, जिसके वजह से मैं कितना भी अच्छा ड्राइवर हूं, मैंने सब सही किया पर गाड़ी डिफॉल्ट थी, सडनली ब्रेक नहीं लग पाया या क्लच खराब हो गया, सो उससे एक्सीडेंट हो गया, सो इसमें स्ट्रिक्ट लायबिलिटी वाला कंसेप्ट आएगा। ये भी कई बार देखने को मिलता है जब एक्सीडेंट की केसेस फाइल होती है। And then vicarious liability, under certain circumstances person is liable for the act of someone else. For example the automobile parent, देखिए act of someone else means suppose कोई बच्चा है अंडर एज, वो गाड़ी चला रहा है, उसकी वजह से एक्सीडेंट हो गया। अब वो अंडर एज है पर उसके पेरेंट्स रेस्पॉन्सिबल रहेंगे ना, बिकॉज उनकी गाड़ी है, वो अंडर एज है, आपने उसे गाड़ी दी ही कैसे, उसने आपकी गाड़ी चलाई ही कैसे। सो यहाँ पे कोई और रेस्पॉन्सिबल बन जाएगा किसी और के एक्ट के लिए। सो लीगल लायबिलिटी आपके कॉन्ट्रैक्ट में जो लिखा है, एब्सोल्यूट लायबिलिटी अगर मास वेपन या कोई ऐसी चीज होती है जिससे सबका नुकसान ही होना है तो एब्सोल्यूट लायबिलिटी। स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का मतलब यहाँ पे हो जाएगा कि <clears throat> यहाँ पे आ, आपका जो प्रोडक्ट है वही डिफॉल्ट था and vicarious liability someone else will be responsible for your act, जैसे अंडर एज बच्चे की हमने बात की थी। देन इंटेंशनल टॉर्ट, ये बहुत रेयरली यूज होगा कि बट यहाँ पे आप जानबूझ के किसी का नुकसान कर रहे हो, जानबूझ के किसी को इंजरी कर रहे हो, मीन्स मैं जानबूझ के किसी को धक्का मार रहा हूं और मैं ऐसा शो करूंगा कि unintentional, but it was intentional, के वो प्रूव करना होता है, ऑब्वियसली वो दिक्कत यहाँ पे होती है। पर मैक्सिमम केसेस जब लायबिलिटी इंश्योरेंस की बात होती है तो अनइंटेंशनल टॉर्ट के अंदर ही आती है, but still there are some cases जहां पे इंटेंशनल टॉर्ट होगा, बट स्टिल आप कोई जो देश का लॉ है वो आप ब्रेक नहीं कर रहे हो, आप पर्सनल प्रॉब्लम क्रिएट करोगे, पर्सनल लायबिलिटीज के अंदर इन्फ्रिंज करोगे तो उसके हिसाब से उसे पे किया जाएगा, उसके हिसाब से उसे पेमेंट्स दिए जाएंगे। सो लायबिलिटी को समझने के लिए ये थिन लाइन अंडरस्टैंड करना कई बार जरूरी होता है। अगेन यहाँ पे एकदम ब्लैक एंड व्हाइट सिचुएशन नहीं है, यहाँ पे ऑब्वियसली ग्रे सिचुएशन रहेगी, यहाँ पे ऑब्वियसली डिसाइडिंग फैक्टर्स रहेंगे जो इंश्योरेंस कंपनीज पे ज्यादा डिपेंड करेंगे। So that's all from my side for the day. We'll see you in the next session, guys. तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।